नमस्कार राज्यतिक खबरों के सबसे दिल्चस्ट पिठीकाने में मैं रूपेश्ट मिस्रा आप सभी का स्वागत करता हूँ दरसल कॉंग्रेस पार्टी इन दिनों ग्रहकलेश से उबर ही नहीं पा रही है बात चाहे पंजाब की करे, राजिस्थान की करे, 36 गड़ की करे लगभग हर जगह कॉंग्रेस पार्टी इन दिनों बुरी तरीके से ग्रहकलेश में उल्जी हुई है दरसल आपको बता दे पंजाब का प्रकरण इन दिनों सबसे ज़्यादा चर्चा हुई है लेकिन पंजाब को लेकर जब नौजोज सिंग सिद्धू और प्रियंका गाधी की जब हाल ही में मीटिंग हुई और साथ में एक फोटो सामनी आई, उसके बाद लगा कि अब पंजाब का मसला सुलज गया है और लोगों ने ये कयास लगा लिये कि जो पंजाब में फॉर्मूला लागू किया गया है वही लगभग हर प्रदेशों में लागू किया जाएगा लेकिन जिस प्रकार से आज नौजोज सिंग सिद्धू ने ट्विट कर आम आदमी पार्टी के लिए जो उन्होंने कसीदे पड़े हैं उसके बाद से एक बात तो बिलकुल आईने की तरह साफ हो गई है कि नौजोज सिंग सिद्धू और आला कमान के बीच जो बातचीत है वो संबाद इस्थापित नहीं हो पाया है वो बातचीत नहीं बन पाई है यानि कैप्टन अमरिंदर सिंग और नौजोज सिंग सिद्धू का विवात अभी तट नहीं सुलश पाया है दरसल नौजोज सिंग सिद्धू ने आम आदमी पार्टी का जिक्र करते हुए ट्विट कर किया और कहा कि जो बेद्वी कांड है प्रश्टाचार है जो ड्रक्स के मामलात है इन तमाम प्रक्रणों पर उनकी तारीफ बिपक्ष की आम आदमी पार्टी भी कर चुकी है और जो पंजाब को लेकर जो सिद्धू का जो एक मॉडल है उसकी भी तारीफ की जा चुकी है और पंजाब का असली हिमायती कौन है पंजाब के असली मुद्धे कौन उठाता है ये भी उसे पता है खैर बाद में नौजोज सिंग सिद्धू ने एक और ट्विट किया और उन्होंने खुद को एक निष्ठावान कॉंग्रिसी बताया लेकिन जाहिर तोर पर जिस प्रकार से हालात है उससे एक बात बिलकुल साफ हो गई है कि प्रियंका गादी और नौजोज सिंग सिद्ध के बीच जो बाते हैं वो अभी तक नहीं बन पाई है यानि सिद्धू की जो शिकायते हैं वो बदस्तूर बरकरार हैं खैराज दोपार में एक खबर पंजाब से जुड़ी ये भी निकल कर सामने आई कि मुक्हमंत्री क्याप्टन ही रहेंगे लेकिन प्रदेश कॉंग्रे कमेटी की जो कुरसी है उस पर नया चहरा बैठाया सकता है और मंत्री मंडल विस्तार भी जल्द किया जा सकता है लेकिन जिस प्रकार से साम होते होते जो राजनीतिक घटना करम बदला उससे कही न कहीं कहा जा सकता है कि सिद्धू को साध्वपाना कॉंग्रेस पार्टी के प्रसान किसोर जो की सियासी रणनीती कार हैं आज दोनों नेताओं से उनकी लंबी मंत्रना चली गहन भारता चली और इसी के साथ साथ कॉंग्रेस महासच्यू केसी बेणू गोपाल से भी प्रसान किसोर की मुलाकात हुई अब इस मुलाकात के कई माइने निकाले जारे रहे हैं कुछ सियासी विशलेसको का कहना है कि आगामी लोग सभाचुनाओं को लेके प्रसान किसोर एक अलग रणनीती के तहत घेरा बंदी कर रहे हैं तो कुछ राजनीतिक विशलेसको का ये भी कहना है कि पंजाब में जिस प्रकार से सियासी रार ठनी हुई है उस सियासी रार का फॉर्मूला लेकर प्रियंका और राहुल के पास प्रसान किसोर पहुँचे खैर क्या है पूरा मामला और कैसे ये सिद्धू का जगड़ा निपट पाएगा ये किसी को नहीं पता लेकिन ये बात साफ है कि जब पंजाब का विवाद ही आला कमान अभी तक नहीं सुलजा पा रहा है तो फिर आखिर राजस्थान का विवाद कैसे सुलज पाएगा क्योंकि राजस्थान में भी हालात लगातार जो ग्रह कले से कॉंग्रेस पार्टी की वो चरम पर है पालेट बनाम गहलोत की जंग बदस्तूर जारी है और सचिन पालेट लगातार दिल्ली दर्बार और आला कमान की ओर कही न कहीं एक आशा भरी निगाहों से देख रहे है कि कब जो उनकी शिकायते हों का निवारण होगा और कहा जा रहा था कि पंजाब का विवाद जैसे ही सुलजेगा उसके बाद प्रियंका गांधी राजस्थान का विवाद निप्टाएंगी लेकिन सवाल ये है कि सिद्दू ने जिस प्रकार से आज ट्विट कर एक नया मा अत्मों का वक्त रहते इलाज नहीं किया गया तो क्या पाइलेट भी कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं खैर ये सियासत की दुनिया है और सियासत की दुनिया में सब कुछ संभव है और सियासत में जिन सवालों का जवाब आप चाहते हैं उन सवालों का जवाब वक्त की गर में छिपे होते हैं दोस्तों कल फिर हाजिर होंगे सियासति दिल्चस्ट खबर लेकर तब तक के लिए नमस्कार